हमिशा कोशिश करो कि जो भी आप कर रहे हो उसके साथ साथ में कुछ और भी करो डूंट सिट आइडल कि खाली बैट गए ना और एक बार खाली बैटने की आदत अभी इस एक में पढ़ गई तो आगे जागर कि आपसे कामी नहीं होगा आप समझ रहों? ऐसे बहुट सारे लोग हैं और अंडिया पे तो भरे पढ़े हैं गलत टाइम पे खाली बैठने की आदत पढ़ गई अब खाली बैठने की आदत पढ़ेगी तो आपको सरकल कैसे लोगों के साथ में बनेगा? वो लोग जो खाली हैं विल्ले हैं अब एल्ला आदमी क्या करेगा, टाइम को पास करने के लिए, टाइम पास करेगा, टाइम पास कैसे होता है, पत्ते के लेगा, पत्ते के लेगा, सट्टा लगाएगा, उल्टे सीदे काम करेगा, रैट, यह सब मिलता जोता है, पत्ता, सट्टा, सुट्टा, इन टा से मचके समझ आ रहा है? मैं क्या कह रहा हूँ? ड़स इत मेक सेंस? कि अगर आप खाली हो गए जाओई सापके हाथ में है यह ऐसा करियर चूज कर लिया जहां पर कि आप गए कुछ क्लासे अटेंड करी और उसके बाद में खाली हो अब आप कह रहे हो कि यार सही है खाली टाइम है तो आप टाइम पास करो इस इस वान ओप्शन इसको यूटिलाइज करो लेट मी डू सम्थिंग तो मेक मैसल बेटर नॉट जस्ट इंटर्म्स अफ एडुकेशन बट ओवर ओल मोस्ट इंपोर्टेंट एडवाईस में आपको यह दे सकता हूँ बेस्ट अपॉन माई अंडर्स्टेंडिंग एड़ियंस के कभी भी खाली मत रहो कुछ भी करो कुछ ऐसा हो सकता है जो आपके करियर से बिल्कुल भी रिलेटेट नहीं है लेकिन आपका मन कर रहा है अंदर से करने का और उसमें कोई बहुत बड़ी इंवस्मेंट नहीं है ना टाइम की ना पैसे की फॉर एक्जामबल स्टीव जॉब्स का नाम सुना है आप लोगों ने तो को कनेक्ट किया इसको बोते हैं कनेक्टिंग दॉट तो उनको पता लगा कि इसका बहुत बड़ा हाथ था उसमें ठीक है तो यह छोटी छोटी चीज़ी होती है लाइफ में जो आपकी परस्नालेटी को एक अलग लेवल पर ले जाती है चाहे वो कुछ भी हो मतलब आप यह भी कह सकते हो कि दोस्तों के साथ में घुमना ही है तो उसको भी टाइम पास करने के मोटिफ से मत घुमो कुछ सीखने के मोटिफ से घुमो आप समझ गए ना? मतलब कि अगर दोस्तों के साथ में बैठ करके सुट्टा भी मार रहे हो तो वहां पे भी अपना माइंडसेट यह रखो कि यार मैं अपना time pass नहीं कर रहा हूं time को utilize कर रहा हूं why not? this is the way of thinking जो आपको बहुत आगे ले जा सकता है life में because time pass इतना दंदा word है that means कि आप डल हो गए there is nothing like time pass for me in my life everything is utilization of time कुछ भी कर रहे हो, कुछ नो कुछ सीख रहे हो समझ रहे हो कि मतलब कभी खुद ने जादा पी ली या किसी दोस्तों ने जादा पी ली तो देखो पी कर गया आत्मी कैसी कैसी हर्गते करता आप समझ रहे हो और उसकी वेसे क्या गडबड होती है कभी डंडे भी पढ़ सकते है कुछ भी हो सकता है तो उस समय भी उससे भी कुछ नो कुछ सीख लो कुछ नई दोस्त बनाई हैं अपने कॉलेज में तो वहाँ पर भी कुछ सीखो तो आप क्या करोगे आप सुनोगे उनकी बातों को आप समझोगे आप उनसे बात करोगे और हर आदमी को ऐसे लोग अच्छे लगते हैं जो उनसे बात करें ना कि अपनी अपनी बोलते रहे यह की नहीं मतलब सबको अच्छा लगता है कि वो सुने बैट करके यह जी चीजे हैं छोटी छोटी होती है लेकिन अगर आपका सीखने का मैंड सेट है और आप 24 गंटे इस तरीके से कुछ न कुछ सीख रहे होना तो यू नोटेस कि आप धीरे-धीरे अंदर से बेटर होते चले जा रहे हो कि मतलब सिर्फ आप एक कॉलेज से डिग्री लेकर के नहीं निकल रहे हो बट यू आर बिकॉमिंग अ बेटर यूमन भी अ बेटर पोस्टन चो बहुत बड़ी चीज है कि एक तो है कि आप एक डिग्री लेकर के निकल तो आए लेकिन पस्टनलिटी आपकी वैसी की वैसी है जब आप कॉलेज में गए थे याप माइनर चेंज़ आए यह आप पूरे तरीके से ट्रांसफर्म हो है कि आपको अगर कोई हर एक साल बात मिलेगा तो मिल करके क्या कहेगा अगर वह कह रहा है कि यार तू वैसा ही है बिल्कुल नहीं बदला तो आप गलाट राइक पना जा रहे हो लोग इसको कॉंप्लिमेंट समझ लेते है तो इस नारा कॉंप्लिमेंट निए लोग पहले भी थके होई थके होई हो तो आपने कुछ सीखा है आप उससे अलग बने हो जैसे आप थे तो ये सिरफ अभी के लिए नहीं है कि अभी आपकी एज है 18 साल 19 साल तो अभी के लिए नहीं है पूरी लाइफ के लिए लेकिन पूरी लाइफ के लिए ये टिके कैसे रहोगे इस थौट के ओपर जिसके मैं आपको बात कर रहा हूँ कि कुछ नो कुछ सीखते रहना है अगर आपने भी नोट किया होगा तो आज से चार साल पहले जो मेरे सेशन्स देखे होंगे और आज जो सेशन्स देख रहे हो उसमें आपको जमीन आसमान का फरक मिल रहा हूँ तो क्या हो रहा है कभी सोचा है मैं कॉंस्टेंटली ग्रो करता चला जा रहा हूँ मतला आप अगर मेरे को अभी मिल रहे हो अगर अगले छे महने बाद मिलोगे तो you would find a different person कुछ लोगों को इसमें थोड़ा uncomfortable भी लगेगा तो कहेंगे यार ये तो कल कुछ कह रहा था आज कुछ कह रहा है अरे में बदल गया भाई समझ कहना that means I am growing मेरी understanding भढ़ रही है I am not stagnant मैं रुक्योवे पानी के जैसा नहीं हूँ जिसमें काई जम जाती है बहते हो ये पानी के जैसा बहरा हूँ, बड़ी तेजी से बहरा हूँ 24 घंटे सीख रहा हूँ समझ रहा हूँ ठीक है? तो most important यहाँ पर अभी तक मैंने जो कुछ भी कहा उसको अगर मैं समप करूँ तो most important busy रहना है अगर आप कोई भी ऐसा काम कर रहे हो जहां पर आप कुछ भी सीख रहे हो चाहिए वो काम थोड़ा सा गलत भी है दुनिया की नजर में कि करोगे तो वैसे भी लेकिन अजर सीख रहे हो तो वो गलत काम भी साही है गलत काम क्या है मुझे बताने की जरुवत नहीं है आप लोग ज़्यादा अच्छे से जानते हो बहुत तरह के गलत काम है इस दुनिया में गलत काम भी अगर आप एक learning attitude से कर रहे हो कि मुझे सीखना है and I need to grow out of it तो वो अच्छा है और एक सही काम भी बस करने के लिए कर रहे हो तो बिकार है गरवालों ने कहा है कि ये career choose करो और पढ़ो तो हाँ बस गरवालों ने कहा है तो मैं पढ़ रहा हूँ पढ़ करके मेरे को नौकरी लग जाएगी ये हो जाएगा हो जाएगा सब बिकार है ठीक बाद है ना कि आप सही काम तो कर रहे हो लेकिन उसका फाइदा क्या है इफ ये नोट चाज़ड अबाउट इफ ये नोट एक्साइट अबाउट इट तो होगा क्या कि अगर ही सीखने वाला आटिटूड होगा तो you will never get stuck in your life आप constantly आगे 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 भढ़ते चले जाओगे grow करते चले जाओगे खाली बैटने से अच्छा है कि कुछ आप बेकार का काम कर रहे हो अगर कुछ नहीं है करने के लिए तो जहां करके अपने घर से निकल जाओ घर से मतलब घर छोड़ना नहीं है आगे घरवाले मेरे पास आजाए तो जहें कहा है अजी हमारा बच्छा मेरी बेटी कहा है घर से निकल जाओ का मतलब कि घर में बैठे होए हो थगे होए टीवी देख रहे हो उससे अच्छा है कि भार बैठ जाओ जा करके और जा करके बैठ करके लोगों को अबसर्व करो देखो लोग क्या कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं जो आप बनना चाहते हो जो आप बनने वाले हो जो वो बन चुके हैं, उनको देखो, बहुत कुछ सीखने का मिलेगा, सोच पा रहे हो, जैसे for example, आप एक engineering college में हो, तो आप क्या बनने वाले हो, engineer बनने वाले हो, engineer बनके क्या करोगे, क्या करोगे, किसी न किसी multinational company में जाओगे, as a software engineer वहाँ पे काम करोगे, वहाँ बार जाक करके बैठ जाओ, देखो उन लोगों को, जो वहाँ पहुच चुके हैं, जहाँ पहुचना चाहते हो, जा करके उन लोगों से बात करो, बात तो करी लेंगे, बात करने में क्या दिक्कत है, lunch break होती है, उसके time पे सब लोग भाहर आते हैं, करते हैं, बैठते हैं, तो उन से बात कर सकते हो, जादा नहीं आपने दोचाल लोगों से भी बात करी, कितना कुछ सीखने को मिल सकता है, उनको बताओ कि ऐसे से मैं यहाँ पर हूँ, इस कॉलेज में हूँ, और मैं आगे जा करके कुछ ऐसा करने का सोच रहा हूँ, तो I just want to learn something from you, can you share something out of your experience to me, it would be really helpful for me, सो तो उनसे बात करके, आप जो सीखोगे, क्या को छोटी चीज होगी? बहुत बड़ी चीज हो सकती है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, आप एक तो busy हो रहे हो, दूसरा आप सीख रहे हो, कुछ constructive सीख रहे हो, तो हो सकता है, उनसे बात करके, आपको ideas मिलेंगे, कि जो तुम कर तो तो इस तरह से आप अगर अपना यह mindset बना सको, कि मुझे, चाहे मैं कुछ भी कर रहा हूं, एक तो मेरे को हमीशा अपने आपको busy रखना है, और कुछ नों को सीखते रहना है, सीखते रहना है, सीखते रहना है, सीखते रहना है, then you will keep on growing, and then this growing will become your habit, आदत पढ़ गई? जिसे हरिकी अपनी एक आदत पढ़ जाती है, वो आदत इसी एज से पढ़नी शुरू हो जाती है, आदते अभी से पढ़नी शुरू हो जाएगे, अभी एगर आदत पढ़ गई कि यार बस मेरे को ना कहीं से comfortable life मिल जाए, समझ गए है, गए है पूरी life के लिए, मिल भी गई तब भी मरे, नहीं मिली, तब भी मरे, नहीं मिली तो रोते रहोगे, और मिल गई तो comfort zone में चले जाओगे, और comfort zone बड़ा boring होता है, यह अभी आपको मेरी बात समझ नहीं आएगी, लेकिन जब आने वाले 10 साल बाद आपने आपको देखोगे, अगर इक comfort zone में पहुँच ग फिर जैसी routine में जाते हो, सब बोरिंग लगने लग जाता है, make growing your habit, if that is your habit, अगर वो आपकी आदत बन गई है, अब आप कुछ कमवाल के बन सकते हो, अब आप कुछ ऐसे बन सकते हो, जिसको देख करके, the whole world will be proud of you, तो दुनिया को भी छोड़ो, दुनिया whether they will be proud of you or not, but you will be proud of yourself, most important.